नमस्कार दोस्तों, welcome to accurate yoga. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Accurate yoga पर। तो हम Yoga का पेपर जो NET JRF में पूछा गया था दो हज़ार अठारह में जुलाई में जो पूछा गया था उसका हम डिस्कशन कर रहे हैं। उसके क्वेश्चन आंसर हम जो है सॉल्व कर रहे हैं, डीपली डिस्कशन कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों कोई भी एग्जाम आप देते हैं तो उसकी रीढ़ की हड्डी जो होती है हमेशा ही पी वाई क्यू होते हैं। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अगर आपने अच्छे से देख लिया तो आपके forty to fifty percent preparation ऐसे ही हो जाती है, खेलते खेलते हंसते हंसते। और कई बार तो बच्चे इसको पढ़ करके टॉप भी कर जाते हैं केवल पी वाई क्यू देख करके। तो इसलिए बहुत बड़ी चीज है दोस्तों, ये कभी मिस नहीं करना चाहिए। इसको डिटेल में आपको एनालाइज करना ही चाहिए पी वाई क्यू, चाहे आप किसी भी प्रकार की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। खैर, तो मैंने बताया था जैसे कि दो हज़ार सत्रह में हमारा एग्जाम स्टार्ट हुआ था जनवरी से, बाईस जनवरी को पहला एग्जाम हुआ था। उसके बाद में दो हज़ार सत्रह के नवंबर में ही आठ नवंबर के आसपास दूसरा एग्जाम हुआ था। तब तक हमारे पेपर जो है पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री ऐसे होते थे, जिसमें पेपर टू और पेपर थ्री जो है सब्जेक्ट का पेपर होता था, मतलब Yoga का पेपर होता था। पेपर टू में पचास क्वेश्चन और पेपर थ्री में पिछहत्तर क्वेश्चन पूछे जाते थे। उसके बाद में जुलाई में जो दो हज़ार अठारह में आया तो पैटर्न चेंज हुआ, सिलेबस हल्का सा चेंज हुआ। तब आपसे सबसे पहली बार केवल पेपर वन और पेपर टू दो ही रह गए थे। पेपर वन में वही जनरल एप्टीट्यूड जो फर्स्ट पेपर सभी के लिए कॉमन होता है, और पेपर टू में सौ क्वेश्चन आए थे। पेपर थ्री और टू को मर्ज कर दिया था, तो उस समय केवल दो ही पेपर रह गए थे, जिसमें पेपर टू जो था आपका सब्जेक्ट का क्वेश्चन था और Yoga का क्वेश्चन था। तो माने अब हम जो है दो हज़ार अठारह जुलाई में सौ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। इस वीडियो का Part वन जो है ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया है, उसको चाहे तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं चैनल से। अब हम करेंगे दस से आगे के प्रश्न। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Part टू में हम ग्यारह से लेकर के बीस तक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि पतंजलि के अनुसार हेय हेतु निम्नलिखित में से किन का संयोग है। अगर दोस्तों आपने योग सूत्र देखा है या नहीं देखा है तो आपको देख लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा, लगभग चालीस टू पचास परसेंट क्वेश्चन कई बार योग सूत्र में से ही पूछ लिए जाते हैं डायरेक्टली एज it is. अभी आप यहाँ पर स्क्रीन पर जितने प्रश्न देख रहे हैं दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये सारे के सारे आगे पंद्रह तक भी जो है योग सूत्र से ही आपसे पूछे जा रहे हैं। देखो इकट्ठे एकदम से बल्क में क्वेश्चन आते हैं योग सूत्र से, तो इसलिए योग सूत्र नहीं देखा तो समझ लीजिए आपने कुछ भी नहीं देखा। तो योग के अगर विद्यार्थी तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको योग सूत्र पता होना चाहिए डीपली। चलते हैं प्रश्न की ओर। प्रश्न अगर देखें तो हे हेतु निम्न में से किसका संयोग है। अगर आपने दूसरा अध्याय देखा है योग सूत्र का तो उसमें दूसरे अध्याय का सत्रहवां जो मंत्र है, सेवनटीन्थ मंत्र है, वहां पर लिखा गया है दृष्टि ही दृश्यो संयोगो हेय हेतु, कि दृष्टा और दृश्य का संयोग ही क्या है? हेय हेतु है। हेय हेतु माने दुख का कारण है। कहते दुख का कारण क्या है? हेय हेतु, दृष्टा और दृश्य का संयोग ही दुख का कारण है, मतलब संसार में उत्पत्ति होती है। दृष्टा किसे कहा गया है यहाँ पर, ये भी ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ सकता है कॉमन सेंस का कि दृष्टा शब्द किसके लिए यूज किया गया है? पुरुष के लिए। और दृश्य शब्द किसके लिए यूज किया गया है? प्रकृति के लिए। ये तो कॉमन सेंस की बातें हैं दोस्तों, है ना, इसको हम ध्यान रखेंगे। अब दूसरी बात है कि दृष्टा और दृश्य का संयोग ही क्या है? हेय हेतु, मतलब दुख का कारण है। तो कहते दुख दूर कैसे होगा? अगर इस दुख को दूर करना है या हमें योग की अवस्था में जाना है तो क्या होगा? पुरुष और प्रकृति का वियोग, अगर वियोग हो जाएगा तो वही क्या कहलाएगा? योग कहलाएगा। ये दोस्तों समझने की बात है, जब आप डीप एनालिसिस करते हैं इस चीज को तब आराम से समझ जाएंगे कि पुरुष और प्रकृति एक साथ हैं तब संसार में है, और संसार में है तो दुख होगा। और जब इनको दूर दूर हो जाएंगे, अपने आप से वियोग हो जाएगा इनका, पुरुष अपने स्वरूप में चला जाएगा। तदा द्रष्टु अवस्थानम, ये सुना होगा। तीसरा सूत्र है योग सूत्र में, प्रथम अध्याय समाधि पाद से तीसरा सूत्र कहता है तदा द्रष्टु स्वरूप अवस्था, माने योग जब चित्त हो जाता है घटित, तब जो है पुरुष अपने स्वरूप में चला जाता है और प्रकृति में तीनों गुणों की साम्य अवस्था हो जाती है, तो उसे ही हम योग कहते हैं। तो ये प्रश्न दोस्तों पूछा जा सकता है, इसको आप डिस्कस करेंगे, अच्छे से समझना है इसको। तो ज्यादा जानकारी के लिए आप दूसरे अध्याय का जो सत्रहवां मंत्र है, सूत्र है, वहां से आप इसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं इसी के साथ। नेक्स्ट है ट्वेल्थ नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा परिणाम त्रय में शामिल नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर देखने के लिए आपको थर्ड अध्याय में जाना पड़ेगा। काफी सारे सूत्र हैं जहां पर तीन परिणामों की चर्चा की गई है, चित्त के तीन परिणाम बताए गए हैं जिन्हें परिणाम त्रय कहा गया है, परिणाम त्रय। तो ये दोस्तों ध्यान रखना है अच्छे से, परिणाम त्रय में क्या क्या चीजें हैं। इसके लिए आप याद रखेंगे नशा, नशा शब्द को याद कर लीजिए, या फिर N S A, N S A कौन है? N S A, N S A कौन है? National security adviser Ajit Doval ji, सुना होगा आपने, है ना। एन एस ए याद कर लीजिए या नशा याद कर लीजिए, ट्रिक है छोटी सी ताकि आप भूले ना किसी चीज को। नशा में तीन वर्ड है, देखो एन है, एस है, ए है। एन का मतलब क्या है? निर्माण, निर्माण चित्त होता है एक परिणाम त्रय में, एक निर्माण चित्त है, एक एस से समाधि चित्त है, समाधि चित्त है, और तीसरा जो है ए से एकाग्र चित्त है, एकाग्र चित्त, ठीक है। तो ये तीन आपके सूत्र आपको तीसरे अध्याय में मिल जाएंगे, शुरुआत में ही आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो उनको आप अच्छे से अध्ययन करेंगे, दस से लेकर के लगभग पंद्रह के बीच में आपको तीनों के तीनों सूत्र अच्छे से डिस्कस किए हुए मिल जाएंगे। वहां पर मैंने जब मैं आपको पढ़ाता हूं तो वहां डिस्कस भी किया है कंप्लीट। जब सिलेबस आप परचेज करते हैं तो उसमें आप डीपली डिस्कशन जो है इसको देख पाएंगे, एनालाइज कर पाएंगे कि इनका अर्थ क्या है।
तो खैर ये तीसरे अध्याय की बातें हुई। अब इसमें से हमें जो जानना है वो ये है कि कौन सा नहीं पूछा है हमसे, है नहीं पूछा, नहीं पूछा है। तो निर्माण, समाधि और एकाग्रता ये तीनों तो है, बट है कौन सा नहीं, धारणा परिणाम जो है वो कोई भी एक परिणाम नहीं है। तो ये हमारा इस प्रश्न के लिए उत्तर जो है ठीक हो जाएगा, क्योंकि देखो दोस्तों एग्जाम में ये जरूर ध्यान रखना है कि आपसे नहीं पूछी जा रही है चीज या हाँ पूछी जा रही है। बच्चा क्या करता है, शुरुआत में पढ़ता है परिणाम त्रय में शामिल है, इसको चेक चेक करेगा। सपोज यहाँ पर तो चलो आपको सिंपल सा दिखाई दे गया, कई बार ट्रैप बना दिया जाता है एग्जामिनर के द्वारा ताकि बच्चा जो है जानबूझ करके आता हुआ क्वेश्चन भी गलत कर दे, ऐसे ट्रैप बनाए जाते हैं। वो क्वेश्चन होते हैं कुछ ऐसे स्पेसिफिक ट्रैप क्वेश्चंस बोलते हैं उनको। तो उनको आपको देखने की जरूरत होती है कि नहीं पूछा है या हाँ पूछा है। अभी हमसे नहीं पूछा था तो हाँ में ही पूछते तो ये तीनों होते, अभी नहीं पूछा तो हमारा ऑप्शन नंबर चार जो है इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम, तेरहवां प्रश्न। तेरहवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा पूर्व जीवन का ज्ञान देने में समर्थ है? तो इसका उत्तर अगर जानना है तो आपको सिंपल सी बात है दोस्तों, तीन नंबर ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल राइट हो गया। ओके, बट हमें इतना ही संतुष्ट नहीं होना कि हमें उत्तर पता लग गया, क्योंकि हम यहाँ पर आंसर चेक करने के लिए नहीं बैठे कि हमें आंसर कौन सा सही है कौन सा गलत है, हम डिस्कस करने के लिए बैठे हैं। यहाँ पर डिस्कशन होना चाहिए डीपली, एक एक चीज आई तो वो क्यों आई। तो संस्कार संयम का सूत्र कौन सा है पहले तो ये ध्यान रखना है आपको। सूत्र की जब आप बात करते हैं संस्कार संयम के लिए तो तीसरे अध्याय को आप देखेंगे और वहां पर अठारहवां सूत्र है उसको ओपन करेंगे, वहां पर आपको मिलेगा संस्कार साक्षात्करणात् पूर्व जाति ज्ञानम। तो संस्कारों में संयम करने से क्या होता है, पूर्व जाति का ज्ञान हो जाता है। पूर्व जाति मतलब पूर्व जीवन, पूर्व जन्म का ज्ञान हो जाता है। ठीक है, ये सूत्र है। तो ए हमारा ये हो गया। अब बाकियों से क्या होगा ये भी हमें पता होना चाहिए। तो कूर्म नाड़ी पर संयम करने से अभी हमने डिस्कस किया था पार्ट वन में, अगर आपने देखा होगा तो उसमें कूर्म नाड़ी की बात आई थी। तो वहां पर अगर हम देखें तो कूर्म नाड़ी का क्या कहा जाता है, कहते हैं कूर्म नाड्याम स्थैर्यम। कूर्म नाड़ी से क्या होता है, स्थिरता आती है। तो ये याद होना चाहिए, स्थिरता किससे आती है, कूर्म नाड़ी से आपकी स्थिरता आती है, ये आपको पता होना चाहिए। कूर्म नाड़ी से क्या हुआ, स्थिरता आई। और सूर्य संयम से क्या होगा, सूर्य पर संयम करने से अगर आप ध्यान देखें तो भुवन ज्ञानम सूर्य संयमात, तो भुवन ज्ञान हो जाता है किससे, सूर्य पर संयम करने से भुवन ज्ञान। भुवन का अर्थ है लोक, लोकांतर, जो आप चौदह भुवन बताए जाते हैं उनका जो ज्ञान होता है वो किससे होता है, सूर्य संयम करने से। कल को एग्जामिनर सेम प्रश्न दे देगा आपको, जो है ये तेरहवां प्रश्न सेम दे देगा, बस इसमें ऊपर लिख देगा यहाँ पूर्व जीवन की जगह कि निम्न में से कौन सा भुवन ज्ञान देने में समर्थ है, और चारों के चारों ऑप्शन आपके यही रहेंगे। तब आप चारों में से किसको चुनेंगे, सूर्य संयम को। तो इसीलिए जो ऑप्शन है उस पर डिस्कशन होना चाहिए, पता होना चाहिए कि ये कहाँ से क्या आया। कूर्म नाड़ी पर जब संयम की बात करते हैं तो इसकी सूत्र संख्या जब देखेंगे तो तीसरे अध्याय का इकतीस नंबर सूत्र आपको मिलेगा, वहां इसको चेक कर सकते हैं। सूर्य संयम भुवन ज्ञानम की बात करें तो इसको अगर देखें तो छब्बीस नंबर जो सूत्र है तीसरे अध्याय का, वहां पर इसको डीपली देख सकते हैं आप। और नेक्स्ट कौन सा बच्चा आपका काय रूप संयम। काय रूप संयम की अगर जब बात करें तो इसका क्या होना चाहिए, इसका अगर श्लोक संख्या आप देखें, सूत्र संख्या देखेंगे तो आपको पहले तो मैं बता देता हूं दोस्तों, इसकी सूत्र संख्या जो है वो है तीसरे अध्याय का इक्कीस। काय रूप संयम करने से क्या होगा? काय रूप संयमात तदग्राह्य शक्ति स्तंभे चक्षु प्रकाश संप्रयोगे अंतर्धानम। कहते इससे अंतर्धान करने की शक्ति आ जाती है काय रूप संयम करने से, तो ये होगा। तो ये सारी की सारी चीजें आपको डीपली पता होगी, तभी आप नेक्स्ट टाइम में बैठेंगे तो आपको तुरंत बैठते ही सब चीजें पता होंगी। क्योंकि पेपर देने के लिए आपको केवल और केवल स्टडी करना इनफ नहीं होता कि मैंने पढ़ लिया जी, सब कुछ पढ़ लिया, मैंने सारे श्लोक रट लिए, सब सूत्र रट लिए और अब मैं पेपर में टॉप कर जाऊंगा। नो, ऐसा अगर आपको वहम है तो ये छोड़ दीजिए दोस्तों, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता। जब तक आप हर चीज को हर एंगल से नहीं सोचेंगे, अप्रोच आपकी जो है सभी दृष्टि से नहीं होगी, तब तक आप कभी नहीं कर सकते। बाय चांस आप अगर कर भी गए, NET या JRF कर भी गए, तो आपको नॉलेज नहीं होगी, क्योंकि चहुमुखी ज्ञान होना जीने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चहुमुखी हर दिशाओं से आपको सभी चीजें पता होनी चाहिए, तभी जो है आप एक मंच पर खड़े होकर के कॉन्फिडेंस से कुछ भी बोल सकते हैं कभी भी, और सब आपकी बात को सुनेंगे। क्यों? क्योंकि आपको सब कुछ पता होगा तभी। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा फोर्टीन्थ नंबर, जिसमें कहा गया कि अस्मिता का अभिप्राय की एकात्मकता है। कहते अस्मिता का अभिप्राय किसकी एकात्मकता से है? तो अगर ये प्रश्न देखे अस्मिता शब्द का, तो आप दूसरे अध्याय में जाएंगे जिसका नाम क्या है, समाधिपाद, उसमें जाएंगे समाधिपाद में। तो दोस्तों इसका प्रश्न जो है मैं आप पर छोड़ता हूं, आप कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख करके बताएंगे कि समाधिपाद में अस्मिता का कौन सा सूत्र है जो एकात्मकता के बारे में बताता है। तो मैं आप समझूंगा कि आपने जो वीडियो को है पूरा देखा और आपको चीजों की समझ आ रही है, तभी आपने उसको खोजा और बताया। आप खोजेंगे, जब हम खुद खोजते हैं ना किसी चीज को तो हमें दस गुना चीजें ज्यादा पता लगती है। ये ध्यान रखना, ये सिद्धांत है। हम समस्या को जब किसी और से सोल्व करवाते हैं तो हमें उतना ही पता लगता है जितना वो बताएगा। जब हम खुद खोजबीन करते हैं तो हमें हजारों गुना ज्यादा पता लगता है चीजों का, जो चीजें नहीं भी पता होनी एक्स्ट्रा भी पता लग जाती है। तो समाधि पाद पहला अध्याय हुआ, दूसरे अध्याय का नाम क्या है आपका, साधन पाद। साधन पाद में से ये चर्चा आई है आपकी, ठीक है। तो साधन पाद को आप खोजेंगे, वहां से आपको इसका उत्तर मिलेगा। अस्मिता, अस्मिता किसकी एकात्मकता है? दृक दर्शन शक्त्योर एकात्मते वा अस्मिता, ये सूत्र है। इसको अब आप ढूंढेंगे, कहीं से भी ढूंढेंगे, आप योग सूत्र में ढूंढेंगे और आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे ताकि मुझे पता चले कि आपने इस चीज को अच्छे से डिटेल में आपने इन डेप्थ आपने स्टडी किया। अगर आप डेप्थ स्टडी कर रहे हैं तो पक्की गारंटी है दोस्तों, NET तो आपका बाएं हाथ का खेल है, JRF भी आपका आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए अब हम चर्चा कर रहे हैं कि दृक और दर्शन शक्ति का एकात्मता क्या है, अस्मिता कही गई है। अस्मिता है क्या? अस्मिता पांच क्लेशों में से एक क्लेश है, ये भी ध्यान रखेंगे। और पांच क्लेश की बात चली तो पांच क्लेश होते कौन से, उनको भी नोट कर लेंगे। पांच क्लेश की बात करें तो अविद्या पहला, फिर अस्मिता होता है दूसरे नंबर पर अस्मिता, तीसरा राग, चौथा द्वेष होता है, फिर अभिनिवेश होता है। ये पांच क्लेश होते हैं दोस्तों, पंच क्लेश है ना, अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश, पंच क्लेशा। इन पांचों क्लेशों को सीक्वेंस में याद रखना है, क्योंकि कल को प्रश्न पूछा जा सकता है इन पांचों क्लेशों की सीक्वेंस रखें, है ना, या आपसे पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन सा एक क्लेश नहीं है, एक्स वाई जेड कितने भी रूपों में प्रश्न पूछे, अब क्लेशों से कोई प्रश्न आ जाए आप आराम से सोल्व कर देंगे। और क्लेशों से बहुत सारे प्रश्न आए हैं दोस्तों, पीवाई क्यू जितने उठाएंगे आपको बहुत से प्रश्न मिलेंगे, तो इनको आप ऐसे याद रखेंगे और ऑप्शन नंबर हमारा दो जो है इस प्रश्न के लिए ठीक हो जाएगा, आंसर राइट हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। पंद्रह नंबर प्रश्न पर हम चलते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है हमारा, कहा है योग सूत्र के अनुसार श्रवण की दैवीय शक्ति प्राप्त करने की विधि निम्न में से कौन सी है। तो श्रवण की पूछे, श्रवण मतलब सुनना, तो सुनने से संबंधित कहते हैं कौन सा संबंध है। ठीक है, तो अब दोस्तों योग सूत्र में दो संबंध बताएंगे, दो रिलेशन बताए गए, कहते हैं इन दो रिलेशंस पर अगर आप संयम करते हैं तो उससे आपको कुछ फायदा होता है। तो दो संयम कौन से हैं वो ध्यान रखने, संबंध माने यहाँ चार संबंध लिखे तो आपको बता देता हूँ योग सूत्र में केवल दो ही संबंध बताए गए हैं, जिनमें से एक संबंध बताया है आपके श्रोत्र और आकाश का, एक ये है, और दूसरा कौन सा है, दूसरे की अगर बात करें तो काय और आकाश का, ये दो संबंध बताए गए हैं। तो मतलब आकाश से ही दोनों का संबंध बताया गया, एक तो शरीर, काय मतलब शरीर और आकाश का, एक श्रोत्र और आकाश का, ये दो संबंध बताए गए हैं। इन दोनों को जब आप देखेंगे यहीं से आपको समझ में आ गया कि इस प्रश्न के उत्तर कौन कौन से नहीं हो सकते, कौन कौन से नहीं हो सकते। इसके अलावा और कोई संबंध नहीं बताया गया, पूरे योग सूत्र में कोई दूसरा रिलेशन संबंध नहीं दर्शाया गया है ना, जिससे हमें कुछ भी मिलेगा। तो ना तो ये वायु वाला हो सकता क्योंकि आकाश वाला बताया गया है, और ना ही ये तीन नंबर का जो पृथ्वी लिखा हुआ है ये भी नहीं हो सकता। तो अब आपको सिंपल सी बात है, योग सूत्र में पढ़ लिया है ना, तो दो ही संबंध है वहां पर। तो दो संबंधों में सब अब कौन सा है ऐसे कैसे याद रखेंगे, श्रोत्र और आकाश। श्रोत्र क्या किसे कहते हैं हम, कान को हम श्रोत्र कहते हैं, श्रोत्र कर्ण इंद्रिय को बोलते हैं, मतलब कान, ठीक है, ईयर जिसको हम बोलते हैं। कान और आकाश का संबंध होगा तो बताइए क्या होगा, आपको सुनेगा ही, अच्छा कान से तो सुनता ही है, तो ऑब्वियस सी बात है इस प्रश्न का उत्तर जो है श्रोत्र और आकाश के संबंध पर संयम करना हो जाएगा। तो इस प्रश्न को अगर देखना चाहें आप योग सूत्र में ढूंढेंगे तो तीसरे अध्याय का इकतालीस नंबर जो सूत्र है वहां पर इसको आप देख सकते हैं, जहां कहा गया है श्रोत्राकाशयोः संबंध संयमात दिव्य श्रोत्रम, कि श्रोत्र और आकाश का संबंध पर संयम करने से दिव्य श्रोत्र हो जाते हैं, आपके कान जो होते हैं दैवीय हो जाते हैं, मतलब श्रवण की दैवीय शक्ति प्राप्त हो जाती है आपको। ठीक है, ओके। अब दूसरा जो संबंध है इस पर क्या हुआ, इस प्रश्न का उत्तर क्या हुआ हमारा, एक नंबर ऑप्शन जो है श्रोत्र और आकाश का संबंध संयम करने से दैवीय शक्ति आएगी सुनने की, ठीक है, दिव्य श्रोत्र हो जाएंगे, हमारे कान जो है दिव्य हो जाएंगे, ये बात क्लियर। अब एक और संबंध है काय और आकाश, इससे क्या होता है, कहता है शरीर और आकाश पर जब आप संयम करेंगे काय आकाश पर, तो ये काया जो है ना आपकी शरीर जो है कहते हैं आकाश में उड़ने लगेगा, शरीर जो है उड़ने लगेगा, जिसको हम क्या कहते हैं आकाश गमन।
आकाश गमन की स्थिति आ जाएगी। कहते हैं आप आकाश में गमन कर पाएंगे, शरीर जो है आपका आकाश में उड़ने लगेगा। मतलब आकाश और शरीर के संबंध पर जब संयम करेंगे तो इसका अगर सूत्र आप देखेंगे तो आपका जो ऑप्शन है केवल और केवल एक नंबर ऑप्शन जो है वही आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। तो संबंध मैंने दो बताए, तो आकाश गमन हो जाएगा एक, तीसरे अध्याय का बयालीस नंबर सूत्र आप ध्यान से देखेंगे, तीसरे अध्याय का बयालीस नंबर सूत्र आकाश गमन, जिससे काय और आकाश के संबंध पर संयम करने से और कान पर संयम करने से आपको श्रोत्र और आकाश के संबंध पर संयम करने से दिव्यकरण हो जाएंगे, आपके दिव्य श्रोत्र हो जाएंगे। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, जो कि प्रश्न है सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न है, हठप्रदीपिका के अनुसार नादानुसंधान के अभ्यास प्रारंभ में किस प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है? तो दोस्तों देखते ही प्रश्न को विचलित होते हैं बहुत से विद्यार्थी कि नादानुसंधान के चार अभ्यास बताए गए। कौन कौन से अभ्यास है वहां पर? नादानुसंधान के हठप्रदीपिका में चार अभ्यास बताए गए हैं। मैं बात करूं चारों की तो पहला है आरंभ अवस्था, आरंभ अवस्था है। दूसरी अवस्था है आपकी घटावस्था है, तीसरी परिचय अवस्था है, चौथी जो है आपकी अंतिम निष्पत्ति अवस्था है, निष्पत्ति अवस्था है। ठीक है, ये चार अवस्थाएं बताई है और इन चारों अवस्थाओं में किसी न किसी प्रकार की आवाज जरूर आती है, ये भी आपने पढ़ा है अच्छे से। तो नादानुसंधान की पहली अवस्था आरंभ अवस्था, जिसमें अगर हम देखें तो क्वणक की आवाज आती है। क्वणक, क्वणक माने झणझण, झणझण रूपी ध्वनि सुनाई देती है, झणझण रूपी ध्वनि सुनाई देती है, अनाहत ध्वनि जो रुकती नहीं, अनाहत ध्वनि सुनाई देती है। घटावस्था की बात करें तो इसमें जो है आपको भेरी और विमर्द, विमर्द मतलब होती है आघात जन्य, जो चिढ़ चिंगाड़ने की आवाज होती है, जैसे हाथी चिंगाड़ता है ऐसे, भेरी एक वाद्य मंत्र है, ऐसी आवाज आती है। परिचय अवस्था की अगर बात करें जो कि तीसरी अवस्था है, इसमें आपको कैसी आवाज आती है? मर्दल की। मर्दल मतलब ढोल जैसी आवाज आती है, ढोल जैसे बजता है, नगाड़े जैसे बजते हैं, ऐसी आवाज आती है मर्दल। निष्पत्ति अवस्था की बात करें तो इसमें वीणा, माता सरस्वती के हाथों में जो होता है उसकी आवाज आती है। ऐसे चार अवस्थाओं में डिफरेंट डिफरेंट चार ध्वनियां सुनाई देती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो जब इन सभी अवस्थाओं को आप देखेंगे और इनकी ध्वनियों को देखेंगे तो आपको ऑप्शन जो है कोई भी मिलता जुलता नहीं दिखाई दे रहा। तो क्या ये प्रश्न गलत है? ये प्रश्न बिल्कुल सही है दोस्तों, परंतु बहुत से विद्यार्थियों को ये प्रश्न ही समझ नहीं आता कि ये प्रश्न किस अप्रोच से पूछ रहा है एग्जामिनर। नादानुसंधान के अभ्यास के प्रारंभ में, तो प्रारंभ का मतलब ये नहीं लगाएंगे कि हम अवस्था के प्रारंभ में। यहाँ पर अगर हम हठप्रदीपिका को ध्यान से देखते तो चौथे अध्याय का पचासी नंबर श्लोक है, उसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या मतलब है इस प्रश्न का, ये कहाँ से पूछ रहा है एग्जामिनर। नादानुसंधान की अवस्था से पूछेगा तो वो ये कहेगा कि आरंभ अवस्था में बताइए कौन सी ध्वनि आती है, घटावस्था में बताओ ध्वनि, परिचय में ध्वनि, निष्पत्ति अवस्था में बताइए ध्वनि, तब ऐसे पूछेगा।
जब वो पूछ रहा है अभ्यास के प्रारंभ में, माने अभ्यास के प्रारंभ में, माने कुछ और इसमें लॉजिक लगाना पड़ेगा अपने को कि ये एग्जामिनर जो है अवस्थाओं से नहीं पूछ रहा। जब फोर्थ अध्याय का पिचासी नंबर सूत्र श्लोक देखेंगे तो उसको आप निकाल लीजिए बुक में और देखिएगा कि वहां लिखा हुआ है आदो जलधि जीमूत भेरी, आदो जलधि जीमूत भेरी निर्झरझर संभवा, निर्झरझर संभवा, ऐसे चार ध्वनियां बताई गई है। तो मैं आपकी सहूलियत के लिए इसे डिलीट कर देता हूं पहले वाली चीज को, ताकि आपको आराम से समझ में आए सारी की सारी चीजें। तो कहते पहले जो है आपको ये चार ध्वनि सुनाई देगी, आदो जलधि जीमूत भेरी निर्झरझर संभवा। एक भी स्टेप को आप छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा चीजें। तो कौन सी हुई चार ध्वनियां हुई शुरुआत में, कौन कौन सी हुई? आदो जलधि जीमूत भेरी और निर्झरझर मतलब झरना, ये चार ध्वनियां आएंगी। फिर उसके बाद में दूसरे नंबर पर जो कौन सी ध्वनि थी, आदो हो गया मतलब प्रारंभ, आदो मतलब आदि काल में, प्रारंभ काल में, ठीक है, जिसमें हमारा उत्तर जो होता है यहाँ से निकल गया है कि या तो जलधि, जलधि किसे कहते हैं, हम समुद्र को कहते हैं जो जल देवता है, ठीक है। जीमूत मतलब भगवान से जो वर्षा होती है, मतलब मेघराज है ना, मेघ बादल। भेरी एक तरह का वाद्य यंत्र है, झरझर मतलब झरना होता है, ठीक है। ये चार ऑप्शन हो गए आपके। भेरी एक यंत्र होता है, वाद्य एक संगीत यंत्र होता है, ठीक है, उसे कहते हैं। आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। तो अब आपको ऑप्शन दिया हठप्रदीपिका के नाद अनुसंधान के अभ्यास के प्रारंभ क्रम में ये चार ध्वनि है, चारों में से आपको ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, घंटे की। चलो पहले पूरा, ठीक है, आपको जो है ये चार ध्वनियां हैं ये प्रारंभ में आएंगी। इसके बाद में बाकी की चार जो है बीच में आएगी, मध्य। आगे कहते हैं मध्य, मध्य की अगर बात करें, मध्य मर्दल शंको तथा शंख तथा घंटा काहल जस तथा, घंटा और काहल जस तथा, ठीक है, ये चार ध्वनियां बाद में आती हैं। ओके, अब इनका अर्थ क्या है कि मर्दल का अर्थ है ढोल और शंख, घंटा मतलब बहुत बड़ा घंटा जो होता है मंदिर आदि में, तो उसको हम घंटे जो होते हैं बहुत बड़ा है ना उसे, और काहल मतलब घड़ियाल जब पानी वगैरह में होते हैं जो कहते वो जो चिंगाड़ते कहते उसकी तरह आवाज आती है घड़ियाल मध्य में। और अंत की बात करें तो अंतिम पार्ट में सबसे लास्ट में कौन सी ध्वनि आएगी, अंत में कहते हैं श्लोक में बोल रहे हैं, कहते हैं अंते तु किंकिणी किंकिणी वंशी वीणा और भ्रमर निस्वना, ये चार ध्वनियां कहते हैं अंत में आएंगी, चार ध्वनियां प्रारंभ में, चार मध्य में। तो अब यहां से दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न बनते हैं कि अंत में ध्वनि कौन सी होगी, इन चारों में से कोई एक होगी, है ना, ये चारों भी हो सकती है। मध्य में ये चारों होगी, मर्दल शंख घंटा और काहल। और प्रारंभ में शुरुआत में अगर हम देखें तो पहले चरण में आदि काल में अगर हम देखेंगे तो शुरुआत में मतलब आदौ प्रारंभ जिसको हम बोलते हैं आदि काल में, ठीक है, प्रारंभ जिसमें हो रहा है, कहते उस समय समुद्र हो सकता है, मेघ हो सकता है, या भेरी या निर्झरझर, ये चार ध्वनियां हो सकती है।
अब यहाँ से आपके लिए प्रश्न क्या था, कहते हैं अभ्यास के प्रारंभ में, तो अभ्यास के प्रारंभ में कौन कौन सी होती है? समुद्र है या ऑप्शन नहीं है। क्या मेघ उत्तर है यहाँ पर? हाँ जी, मेघ बिल्कुल आपको आंसर मिल गया है। तो इसी के साथ में जो है हमारा प्रश्न है वो भी हमारा सोल्व हो गया। जीमूत लिखा होगा नेक्स्ट टाइम में आपको, हो सकता है संस्कृत के शब्द as it is they they examiner, तो उनको भी हमें समझना है। जीमूत अथवा मेघ, ये दोनों ही एक ही है। मेघ की ध्वनि, शंख की ध्वनि कब आ रही है? शंख की बात करें तो यहाँ पर आ रही है, शंख मध्य में आ रही है। भ्रमर की ध्वनि की बात करें तो कहाँ आ रही है? भ्रमर भी अंत में आ रही है। घंटे की बात करें तो घंटा की ध्वनि कब आ रही है? ये भी मध्य में आ रही है। मतलब प्रारंभ की जो ध्वनि है वो केवल मेघ है। तो इसलिए आपका आंसर जो है, इसका राइट आंसर आपका एक ऑप्शन हो जाएगा, वन नंबर ऑप्शन है जो आपका बिल्कुल Accurate हो जाएगा। इसे ध्यान से समझना है दोस्तों, और जब ध्यान से समझोगे तो नेक्स्ट टाइम में आप आराम से प्रश्न को सोल्व कर पाओगे, आपको पता रहेगा कि कौन सा प्रश्न कैसे पूछा जा रहा है एग्जामिनर के द्वारा। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ नेक्स्ट प्रश्न करते हैं हम। सतारहवां प्रश्न है आपका, स्वात्माराम के अनुसार यमों में कौन सा सर्वश्रेष्ठ है? तो स्वात्माराम के अनुसार पूछा है, इनडायरेक्टली एग्जामिनर पूछना चाहता है हठ प्रदीपिका में कौन सा यम श्रेष्ठ है। तो आपको पता होना चाहिए कि हठ प्रदीपिका के जो राइटर हैं वो स्वामी स्वात्माराम जी है, जिनका पूरा नाम स्वामी स्वात्माराम सूरी है, पूरा नाम स्वामी स्वात्माराम सूरी। ठीक है, तो यमों में श्रेष्ठ कौन सा है? यम और नियम हठ प्रदीपिका में कितने माने गए हैं? दस ही यम माने गए हैं, दस ही नियम माने गए हैं, ये ध्यान रखेंगे। ओके, अब इसमें आपको पूछा गया है कि यमों में सर्वश्रेष्ठ कौन है। तो यमों में जब सर्वश्रेष्ठ की बात होती है तो यमों में कहा जाता है हठ प्रदीपिका में वन पहले अध्याय का अड़तीस नंबर श्लोक आप खोजेंगे, वहां पर आपको मिलेगा कि यमेश्व विव मिताहारम नियमेश अहिंसा, अहिंसा नियमेश्व विम, माने अहिंसा को नियमों में श्रेष्ठ बताया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, याद रखेंगे। यमों में जो श्रेष्ठ है वो किसे कहा गया? मिताहार को। और नियमों में जो श्रेष्ठ है, सर्वश्रेष्ठ नियम जो है वहां पर अहिंसा कहा गया है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस चीज को ध्यान रखना है। इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? एक नंबर ऑप्शन जो है वो हो जाएगा। यमों में मिताहार श्रेष्ठ है और नियमों में पूछा जाए तो अहिंसा श्रेष्ठ है। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा अठारहवां प्रश्न, जिसमें स्वात्माराम के अनुसार योग साधना में मन किसके साथ निकटस्थ रूप में संबंध रहता है? तो इनमें से अगर बात करें तो मन का जो संबंध है वो किसके साथ है? प्राण, शरीर, बुद्धि अथवा इंद्रिय। तो हमें कॉमनली अगर हम देखें तो मन और इंद्रिय संबंधित है, परंतु स्वात्माराम जी के अनुसार पूछा है कि योग साधना में, योग साधना जब करते हैं तो दूसरे अध्याय को जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर सूत्र आपको श्लोक मिलेगा, चले वाते चलम चित्तम। कहता जब तक वात चलती है, मतलब वात मतलब प्राण, कहते जब तक प्राण चलता है तब तक आपका चित्त चलता है, और चित्त का मतलब क्या समझेंगे हम? मन। कहते जब तक प्राण चलेंगे आपके मन चलेगा, और जब तक मन चलेगा तब तक प्राण चलेगा। तो कहते हैं ये दोनों चलते रहते हैं एक दूसरे के साथ में संयोग होकर के। मन, या तो आपको मन को कंट्रोल में करिए या प्राण को कंट्रोल में करिए, तो आपका Hathyoga जो है सिद्ध हो जाएगा, मतलब प्राणा प्राण पर विजय हो जाएगी। तो चले वाते चलम चित्तम निश्चले निश्चलम भवेत योगी स्थाणुत्वम आपनोति ततो वायुम निरोधयेत। कहता अगर मन को रोकना है तो आप वायु का निरोध करें, मतलब प्राणायाम करें, प्राणों का निरोध करें। तो अगर यहां से हम समझें तो प्राण का जो है मन के साथ सबसे ज्यादा क्लोज रिलेशन बताया गया है, प्राण का मन के साथ सबसे ज्यादा क्लोज रिलेशन बताया गया है। ये इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा हमारा दो नंबर जो ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। नाइनटीन नंबर प्रश्न है आगे इसके बाद में कि किस ग्रंथ में आर्त, जिज्ञासु, अर्थार्थी और ज्ञानी ये चार प्रकार के जो व्यक्ति हैं, है ना, उनका उल्लेख किया गया है। व्यक्ति माने एक तरह से भक्त, इनका उल्लेख किया गया है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, भगवत गीता में किया गया है ये, और सातवें अध्याय में ये बताया गया है, सेवंथ अध्याय में। तो सबसे कॉमन चीज है दोस्तों, आर्त कौन होता है? वह व्यक्ति जो बीमारी के कारण, जो कमजोरी के कारण जो है भगवान को भजन करता है, कहता है हे भगवान मुझे जो है मेरी बीमारी ठीक कर दो, मेरे रोग मेरे दुखों को मिटा दीजिए, है ना, वो जो होते हैं आर्त होते हैं। जिज्ञासु कौन होते हैं? जो जानने की इच्छा रखते हैं, जो ज्ञान पाना चाहते हैं। जैसे हम है, हे भगवान मेरा JRF करवा दो, है ना, या मुझे ये जो हठप्रदीपिका वो पूरी रटवा दो कि मैं इतनी विद्या ग्रहण कर पाऊं, ये वो, ऐसी जो जिज्ञासु प्रवृत्ति के वो जिज्ञासु है। अर्थार्थी, अर्थ कुछ ना कुछ उनका पाना उद्देश्य है, कोई धन पाना उद्देश्य हो सकता है या किसी कामना की पूर्ति हो सकता है, है ना। तो अर्थार्थी हम भगवान को इसलिए भी बजते हैं कि हे भगवान मुझे खूब सारा, है ना, धन मिल जाए, है ना, मैं सबसे ज्यादा अमीर हो जाऊं, अर्थार्थी, या मेरे को ये पद मिल जाए। तो ये जो है धन आदि के अभिलाषी जो होते हैं अर्थार्थी, इसलिए भी भगवान की पूजा की जाती है। और चौथे प्रकार के जो होते हैं ज्ञानी, जिनको तत्व ज्ञानी भी बोला जाता है, तत्व ज्ञानी, ये वो हैं भक्त जिन्होंने भगवान को, जो ईश्वर के स्वरूप को दर्शन कर लेते हैं और उसको पूरा अच्छे से जान के फिर भी भगवान की भक्ति करते हैं, पूरा अच्छे से सही स्वरूप को जानने के बाद में भी। अब इनको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। और इन्हीं को श्री कृष्ण जी कह रहे हैं, कहते हैं यही सबसे श्रेष्ठ टाइप के भक्त है। तो कल को आपसे पूछा जा सकता है सबसे श्रेष्ठ कौन से भक्त होते हैं, तो सबसे श्रेष्ठ की बात की जाए तो ज्ञानी जो होते हैं या तत्व ज्ञानी की बात करें तो ये सबसे श्रेष्ठ प्रकार के व्यक्ति अथवा भक्त बताए गए हैं। और ये कहाँ बताए गए हैं? श्रीमद् भगवत गीता में। तो अब आपके लिए एक काम छोड़ देता हूं कि आप सातवें अध्याय को देखेंगे और उसमें खोजेंगे कि ये सूत्र, ये जो श्लोक संख्या है आर्त, जिज्ञासु और अर्थार्थी जहां बताए गए ये कहाँ पर है, इसको खोज करके आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएंगे ताकि मुझे पता चले कि आप लोग पढ़ते हैं डिटेल में, आपको भी कुछ पता है। तो जल्दी से कमेंट में जाएंगे और पहले लिखेंगे और फिर आगे वीडियो देखेंगे। इसके बाद है अपना ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन घेरंड संहिता के अनुसार दंत धोती के प्रकार हैं। तो घेरंड संहिता की यहाँ बात की जा रही है दोस्तों। घेरंड संहिता में आपको पता है कि षट्कर्म का वर्णन है। षटकर्मों में छह प्रकार के षट्कर्म बताए गए हैं, सिंपल सी बात है। और उनमें पहला ही है जो धोती है। और धोती की बात करें तो धोती के कितने अंग हैं? चार अंग है। कौन कौन से हैं? अंतः धोती, सबसे पहले अंतः धोती है, उसके बाद में दंत धोती है, दंत धोती, फिर तीसरी है आपकी हृदय धोती, उसके बाद में मूल शोधन। ये चार धोती बताई गई है। अगर इसकी बात करें तो अंत धोती के प्रकार की अगर बात करें, मैं लिखूंगा नहीं, आपको पता होना चाहिए। आप अगर पूरा डिटेल में देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर और मेरे मेरे कोर्स में जो परचेज करेंगे तो उसमें आपको, या फिर आप मूल घेरंड संहिता को पढ़िए तो वहां पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि चार धोतियां कौन सी है, वातसार, वारीसार, है ना, अग्निसार और बहिष्कृत, ये चारों धोतियां हैं। फिर दंत धोती की बात करें तो दंत धोती में कितनी है? दंत धोती में भी पांच धोतियां हैं। कौन कौन सी है? एक तो दंत मूल धोती हुई, फिर जीवा मूल हुई, तीसरी जो है आपकी कर्णरंध्र हुई, कर्णरंध्र बायां, ये ध्यान रखें कर्णरंध्र जो है दो प्रकार से वहां बताई है, कर्णरंध्र बायां कर्णरंध्र और दायां कर्णरंध्र, ये दो अलग अलग धोती बताई गई है वहां पर, तो चार हो गई, ठीक है। उसके बाद में पांचवी जो है कपाल रंध्र, कपाल रंध्र, ये ऐसे पांच धोती पंचयते, इस प्रकार से जब आप श्लोक देखेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा कि पांच प्रकार की दंत धोतियां बताई गई हैं। तो कौन कौन सी है? दंत मूल एक हुई, और दूसरी जिह्वा मूल हुई, जिह्वा मूल, और फिर दायां कर्णरंध्र, बायां कर्णरंध्र, और जो है आपकी कपाल रंध्र। ये पांच जो है दंत धोती के प्रकार हैं। हृदय धोती के कितने प्रकार हैं? हृदय धोती के तीन प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? दंड धोती, वमन धोती और वाससा, मतलब दंड वमन वाससा, मतलब वाससा का अर्थ है वस्त्र धोती से। तो तीन जो है वस्त्र धोती बताई गई। मूल शोधन केवल एक ही प्रकार का, इसका कोई टाइप आगे नहीं बताया गया। तो इस प्रश्न का हमारा जो उत्तर है वो क्या होना चाहिए? दंत धोती के पांच प्रकार बताए गए हैं घेरंड संहिता में। हालांकि देखने में ऐसा लगता है कि दंत मूल, जिह्वा मूल, कर्णरंध्र और कपाल रंध्र चार ही हैं, परंतु क्योंकि कपाल जो कर्णरंध्र है हमारा उसके दो भाग हो गए, इस कारण से टोटल जो है पांच भागों में डिवाइडेड है। श्लोक में भी पांच शब्द यूज किया गया है, तो इसको नोट करेंगे दोस्तों, दंत धोती के पांच प्रकार हैं घेरंड संहिता में। तो इसी के साथ दोस्तों हम Part - two संपन्न करते हैं। अगर आपको कंप्लीट पेपर देखना है और जितनी भी वीडियोस है हमारी सबसे पहले आपके पास पहुंचे ऐसा चाहते हैं तो आप सब्सक्राइब करेंगे और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास वो जरूर पहुंचे। So thank you to all, धन्यवाद दोस्तों।